हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है हार्दिक गडिया और मैं एक रीटेलर हूँ फैब्रिक्स में ओके आज मैं आपको ग्राडो मतब ग्रासिम कंपनी के पैंड के फैब्रिक्स का एक होनिस्ट रिव्यू दूगा उसके सारे एडवांटेजिस एंड डिसडवांटेजिस में यहाँ पर फ्रीली कम्यूनिकेट करूगा मैं वो फैब्रिक के सारे प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट कम्यूनिकेट करूगा जो आपको हिल्प करेगा आपकी बजट के हिसाब से आपकी नीड के हिसाब से आपकी लाइश्टार के हिसाब से चाहे वो फैब्रिक आपको ऑफि अगर आप 1990s के टाइम के हो, अमित आप बच्छन के टाइम के हो, इसको हम लचका फैबरिक बोलते थे. इसकी प्राइज रेंज, स्टार्टिंग रेंज, हजार से बारा सो रुपया मीटर का कपड़ा रहेगा, इसको फ्रेंज, हम यूजुली आज के टाइम सूट पर पहनते हैं, अगर आपको कोई फंक्शनल सूट बनाना है, ऐसा दूलहा या फिर ऐसा बेस्ट में, यह बहुत अच्छा उप्शन बन जाता है, इसमें बहुत सारे कलर उप्शन भी आवेलिबर रहते हैं, ग्रासिम कम्पनी का लच का, ग्रासिम कम्पनी का अर्मानी इसकर प्रीमियम उप्र्णे क् Zwory हो अगर आप सिग व्ह प्रहआन जाता है, अगर आप इसकर पहुत पहको मिलें हो, इसको पहाचानने का तर्श बहुत अलीं इसमम्होफना थप्पा फैब्रिक के हर मेम कव म्म उसके अलावा यह फैब्रिक एक शाइनी लोप देता है उपर से बहुत प्लेन रहता है एंद फ्रेंट्स यह लाइकरा फैब्रिक रहता है इसमें पैंट के फिटिंग बहुत प्यारी आती है फ्रेंट्स कोई भी फैब्रिक ब्रैंड मार्केट में सक्सेस्फुल तीन रीजन से होती है पहला मनी क्या प्राइस वो कंपनी चार्ज करती है फैब्रिक के लिए दूसरा क्वालिटी वो प्राइस में क्या क्वालिटी देती है और तीसरा नौवल्टी उसकी वेराइटी और उसके fabric के collections Grado brand ने clearly अपने target customers अपनी website पर specify कर दिये है उनकी tagline है evolving into luxury fabric brand मतलब आप सस्ते में Grado के कपड़े expect नहीं कर सकोगे Of course, GBTL company का Grado brand medium range में PV fabrics बेचता है तो अगर आपको grassim के fabric चाहिए टेक्निकली अब वो grassim नहीं रहा वो Donya group of companies के हाथ में आ गया है बट अब भी वो grassim के नाम पे ही सब लोग बेचते है Grado के PV fabric की starting range है 500 रुपीस मीटर उसकी fabric की collections, उसके colors, उसकी weaving and उसके quality definitely and genuinely बहुत अच्छी रहती है आदिति बिल्ला की एक company का नाम है grassim grassim की एक company का नाम है GBTL जो fabric बनाती थी वो GPTL company grassim ने Donya company को बेच डाली और फिर उन्होंने Grado brand launch की Grado का full form ही है grassim का gra and Donya का dog and finally friends Grado brand ने इंडिया के fabric market को dominant किया उसके lycra fabrics से उसको हम Streza कहते है Streza brand ने 2-way lycra and 4-way lycra में पहुत सारे fabric collection एक साथ market में डाले उसकी starting range ही friends 800 रुपीस मीटर है market में Streza brand कुछ fabrics 365 days बनाती है इसलिए वो आपको हर time market में मिल जाएगे and coat fabrics का collection वो हर time change करती रहती है हर time वो market में नए products डालती रहती है इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप कौन सा fabric खरीदते हो अके फ्रेंज ग्राडो भी wool fabrics बनाता है OCM कंपनी के साथ ये बहुत लोग नहीं जानते बट ग्राडो अब प्यॉर वोल फैब्रिक्स OCM की पार्टनर्शिप के साथ बनाता है and market में बेचता है and ट्रस्ट में फ्रेंज उसकी quality बहुत अच्छी आती है अगर फ्रेंज आपक अपने श्टीजा एंड टी आर कपड़े में जीतता है उसके collections के वज़े से and collection purely premium and luxurious होते है ग्राडो भी डॉनियर की एक कंपनी है डॉनियर अपने पने नाम पे खुद fabrics बेचता है मयूर fabrics भी डॉनियर की कंपनी है और वैसे Graveria भी एक डॉनियर की कंपनी है जो fabrics बेचती ह इसके अलावा भी डॉनियर कुछ companies के नाम पे fabrics बेचते है मतलब वो अलग-अलग companies को अपने बीच ही competition करवा के fabrics अलग-अलग नाम पे बेचते है डॉनियर एक बहुत premium and बहुत बड़ी company है ऑफकोस रेमें जितना marketing डॉनियर का नहीं हुआ है बट डॉनियर बहुत अच्छ fabrics बनाती है be it grado, be it greveria या be it ocm so अगर आप next time formals के लिए या फिर suit के लिए fabric stitch करवाना चाहते हो then आप grado को एक upvote दे सकते हो उसको एक preference बड़े level पे definitely दे सकते हो thank you